वही बात है पुराना।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel your legal rights पर। मैं हूँ एडवोकेट विष्णु चौधरी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक सवाल से। सवाल है हमारे व्यूअर का, पूछते हैं, सर मेरे पिताजी को गोली मारने वाला मेरा जीजा था, उन, उसने 2005 में गोली मारी थी, फिर उसके बाद मेरी बहन और मेरी माँ की गवाही के बाद जमानत हो गई थी, तो क्या अब उसको फिर से गोली मारने का केस में उसको उम्र कैद करा सकते हैं, कराया जा सकता है? देखिए, अगर एक बार अगर किसी भी क्रिमिनल केस के अंदर अगर आपका राजीनामा हो गया और आपने जज साहब के सामने अपनी स्टेटमेंट करा दी, तो उसके बाद फिर आप अपनी गवाही चेंज नहीं कर सकते और ना ही उस केस के अंदर दोबारा उसको सज़ा करा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि हमारा ये जो केस है इसमें हमें राजीनामा नहीं करना है किसी भी दबाव में आके, तो आप अपनी गवाही उस मुलजिम के खिलाफ दें और जो जो कार्य उसने करा है, जिस जैसे घटना को उसने अंजाम दिया है, उसी घटना के हिसाब से अपनी बिल्कुल मिलती जुलती यानी डिट्टो बिल्कुल सेम टू सेम गवाही आप कोर्ट में दें। अगर आपने एक छोटी सी भी गलती कर दी तो उसको मुलजिम को उस चीज़ का फ़ायदा मिल जाएगा और वो बरी हो जाएगा। अगर आपको लगता था कि आपके पिताजी को मारने वाला आपका जीजा के साथ आपको समझौता नहीं करना है, तो आपको उनके खिलाफ ही गवाही देनी थी, ना कि उनके फेवर में। आपने बहन की वजह से या किसी पारिवारिक वजह से आपने अपने जीजा के साथ समझौता कर लिया, आपकी माँ और आपकी बहन ने आपके जीजा के फ़ायदे में फेवर में गवाही दे दी, इसकी वजह से उनको जमानत मिल गई। अगर उनको आप उनके फेवर में गवाही ना देते तो शायद उनको उम्र कैद की सज़ा हो जाती। इसलिए दोस्तों, अगर इस तरह के केसों में, क्रिमिनल केसों के अंदर एक बार स्टेटमेंट होने के बाद आप दोबारा स्टेटमेंट नहीं बदल सकते, यानी जो स्टेटमेंट आपने कोर्ट के सामने रिकॉर्ड करा दी उसको दोबारा बदला नहीं जा सकता। इसलिए जब भी क्रिमिनल केस के अंदर आप समझौता करें तो बहुत ही सोच समझ के करें, क्योंकि एक बार स्टेटमेंट होने के बाद आप किसी भी कोर्ट में चले जाएं, कोई भी एप्लीकेशन लगा ले, कोर्ट आपकी एप्लीकेशन अलाउ नहीं करेगी और ना ही उस चीज़ को कंसिडर करेगी कि मैं तो बहकावे में आ गया था या गलती से मैंने स्टेटमेंट रिकॉर्ड करा दी या हम पे दबाव था किसी चीज़ का। कोई भी चीज़, कोई फैक्ट्स आपका फिर मान्य नहीं होगा। कितनी भी आप कोशिश कर लेना, एक बार जो कोर्ट के सामने स्टेटमेंट होगी समझ लो हो गई। तो इसलिए अगर आपको किसी भी केस में समझौता करना है तो बहुत ही सोच समझ कर अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएं, वरना आप पछताना ही रह जाएगा आपके हाथ में, जैसे हमारे व्यूअर के हाथ में रह गया है। उन्होंने अपने पिताजी के हत्यारे को बाहर निकलवा दिया। आशा करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके काम आएगी। फिर एक नई जानकारी के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।